दौसा जिले के mahua से निर्दलीय विधायक om prakash hudla को किसी अनजान शख्स ने जान से मारने की धमकी दी है। हुडला भले ही निर्दलीय विधायक हों, लेकिन गहलोत सरकार को वो पूरा समर्थन दे रहे हैं। लिहाजा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के निर्देश पर अब विधायक om prakash hudla की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। अब हुडला को वाई कैटेगरी की सिक्योरिटी दी गई है, जिसके तहत हर वक्त हुडला के आसपास 11 जवान तैनात रहेंगे। 5 जवान उनके घर पर और 6 जवान उनके साथ हर वक्त मौजूद रहेंगे। जान से मारने की धमकी वाली कॉल के बाद हुडला ने खुद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को पत्र लिखकर अपनी सुरक्षा बढ़ाए जाने की मांग की थी। इससे पहले 7 जून को भी mahua विधायक om prakash hudla के होटल पर कुछ अज्ञात लोगों ने तोड़फोड़ की थी, जिसके बाद हुडला ने मीडिया के सामने आकर अपने विरोधियों को खुली चेतावनी दी थी। खुद पर हमले के लिए हुडला ने खनन माफिया को जिम्मेदार ठहराते हुए बीजेपी के राज्यसभा सांसद किरोड़ी लाल मीणा को भी जिम्मेदार ठहराया था। हुडला ने तब भी सबके सामने कहा था कि वो मरने से डरते नहीं हैं।
आप मुझे मारने की धमकी देते हो ना, आप आइए ना, आराम से करिए, लेकिन गलत काम किसी कीमत पर नहीं होने दूंगा। आप मुझे मारने की धमकी देते हो ना, आप आइए ना, आराम से करिए, लेकिन गलत काम किसी कीमत पर नहीं होने दूंगा।
विधायक om prakash hudla पिछली बीजेपी सरकार में बीजेपी के विधायक रहते हुए संसदीय सचिव भी रह चुके हैं। साल 2018 में हुए विधानसभा चुनाव में बीजेपी से टिकट न मिलने पर हुडला निर्दलीय चुनाव जीतकर विधायक बने थे। हाल ही में सचिन पायलट कैंप और अशोक गहलोत कैंप के बीच चल रही बयानबाजी के दौरान भी हुडला ने गहलोत खेमे का पक्ष लिया था। हुडला ने पायलट के खिलाफ मीडिया में अपना बयान भी जारी किया था। rajasthan tak के लिए दौसा से संदीप मीणा की रिपोर्ट।